हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो सभी लोग ब्रेक के बाद आ गए हैं। चलिए ओके, चाय पानी सबका हो गया ना। तो नेक्स्ट class है हम लोगों का, वो class है क्या, ऑब्जेक्ट्स एंड इमेजेज। अब हम लोग पढ़ रहे हैं ऑब्जेक्ट्स और इमेजेज के बारे में। हम लोग कहते हैं ना, देखो भाई ऐसा काम करो, ऐसा जग में काम करो कि तुम्हारी छवि, है ना, इमेज का हिंदी क्या होता है, छवि, दुनिया में अच्छा बन जाए। बाबूजी कहते हैं क्या बेटा, कुछ ऐसा काम मत करना कि मेरा पूरा जिंदगी का किया गया काम का इमेज तुम एकदम कर दो बर्बाद। ऐसा कोई काम नहीं करना, है ना। तो आज हम लोग देखने जा रहे हैं ऑब्जेक्ट्स और इमेजेज। बड़ा सिंपल सा चीज है। अगर ऑब्जेक्ट्स का एग्जाम्पल देखें, है ना, ऑब्जेक्ट्स का अगर हम लोग एग्जाम्पल देखना शुरू करें तो आपके पास भरा हुआ है बल्ब, सबसे पहले उठाइए तो बल्ब, सन, है ना, कैंडल, जितना भी आप अपने चारों तरफ जो चीज देख रहे हैं ना, वो क्या है, सारा का सारा आपका ऑब्जेक्ट है, है ना। ऑल थिंग्स, जितना भी सामान आप देख रहे हैं, ऑल एनिमल्स, बर्ड्स, सबको हम ऑब्जेक्ट कह सकते हैं, सबको हम लोग ऑब्जेक्ट्स मान सकते हैं, ले सकते हैं, है ना। From the point of view of study of light, है ना, from the point of view of study of light, light को स्टडी करने के, study of light, light study करना है तो इसके व्यू से आप अपने चारों तरफ जितना भी चीज आप देख रहे हैं अपनी आंखों से, जिसे भी देखते हैं, है ना, those objects which are visible, जो कि विजिबल है, जिसे हम अपनी आंखों से देखते हैं, that we see with our eyes are all object, are all object, वो सबको हम लोग ऑब्जेक्ट्स ले सकते हैं for view of study of light, light की स्टडी करने के व्यू से। क्लियर है? और ये जो ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं, ठीक है ना, तो इसको हम लोग डिफाइन भी कर सकते हैं लाइट में दूसरे तरह से, O B J E C T S, ये बड़ा हम लोग को पढ़ना है ऑब्जेक्ट्स। एनीथिंग, कोई भी चीज, एनीथिंग, ठीक है, which gives out light rays, which gives out light rays, जो लाइट रेज बाहर की तरफ फेंकता हो, हाँ, ये क्या बात बोल दी है, which gives out light rays, चाहे उसका खुद का हो चाहे दूसरे का हो, लेकिन उस पर जब लाइट पड़े तो उस लाइट को बाहर निकाल दे, है ना। यानी हम लोग कह सकते हैं either it's own, either it's own, चाहे मेरा हो चाहे दूसरे का हो, हम उस लाइट को रखेंगे नहीं, उसे बाहर जरूर बिगेंगे। रिफ्लेक्टेड, वहां रिफ्लेक्ट जरूर हो बाय इट, है ना, तो वो हमारा क्या है, ऑब्जेक्ट है, is called an object. Clear? तो ऑब्जेक्ट कौन है, जो दानवीर है, किसका, लाइट का, है ना, लाइट का दानवीर क्या है, ऑब्जेक्ट है। लाइट का रिफ्लेक्टर क्या है, ऑब्जेक्ट है, है ना। यानी खुद का रहे चाहे दूसरे का रहे, जो लाइट का इमीटर, लाइट को बाहर फेंकने वाला, वो क्या है, ऑब्जेक्ट है। क्लियर? तो ऑब्जेक्ट का डिफिनीशन अगर एग्जाम में आए तो आप लिख दीजिएगा ना, anything which gives out light rays either its own और reflected by it is called an object. अब जो ऑब्जेक्ट होता है उसे जब हम लोग यहाँ Light Chapter में पढ़ेंगे तो वो ऑब्जेक्ट हमारे को दो तरह के रहेंगे। क्या रहेंगे, दो तरह का ऑब्जेक्ट हम लोग यहाँ पढ़ाएंगे। तो रे डायग्राम जब भी हम लोग खींचेंगे तो उस समय दो तरह के ऑब्जेक्ट देखते हैं। एक हमारा होता है क्या, पॉइंट ऑब्जेक्ट, एक हमारा रहेगा पॉइंट ऑब्जेक्ट, क्लियर। और दूसरा हमारा जो रहता है वो रहता है एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट, यानी एक पॉइंट ऑब्जेक्ट जो बहुत छोटा और दूसरा एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट जो कि बड़ा, बहुत बड़ा, है ना। तो पॉइंट ऑब्जेक्ट को हम लोग इस Light Chapter में जब भी शो करेंगे तो पॉइंट से, डॉट से, डॉट से उसे दर्शाते हैं, है ना। कहीं भी डॉट दिखा करके उसे हम लोग दिखाएंगे। और एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट को, यानी ऑब्जेक्ट कहीं भी लाइट में अगर रखना हो तो उसे हम लोग वो ऑब्जेक्ट का फोटो नहीं बनाते हैं, बल्कि सिर्फ एक एरो अपवर्ड डायरेक्शन में खींच देते हैं, है ना। यानी extended object represented by, represented by, इसको रिप्रेजेंट कैसे कराता, कराते हैं, इसको रिप्रेजेंट कराते हैं बाय ड्राइंग एन एरो, है ना, by drawing an arrow, drawing an arrow, एक एरो ड्रॉ करके हम लोग इसे रिप्रेजेंट कराते हैं। और इस एरो का जो डायरेक्शन होगा वो हमेशा अपवर्ड होगा, पॉइंटिंग अपवर्ड्स, ऑलवेज अपवर्ड्स होगा।
क्लियर? ये देखिए मैंने एरो ड्रॉ किया है जिसका पॉइंटिंग क्या है, ऊपर की तरफ है ना, अपवर्ड्स। और पॉइंट ऑब्जेक्ट को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं कैसे, बाय डॉट, है ना। Point object represented by, by a dot, एक डॉट के द्वारा इसे हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर? और अब हमारा टॉपिक है क्या, इमेज। ऑब्जेक्ट तो जान गए लाइट के टर्म में, अब इमेज को भी देख लें। इमेज, मेरा इमेज बड़ा बढ़िया है, का बढ़िया रहेगा। अगर कोई इमेज जो है ऑब्जेक्ट का मिरर में बनता है, आप अपना चेहरा आज देख करके आए हैं ना मिरर में, प्लेन मिरर में, है ना, या किसी भी तरह का कोई मिरर हो उसके द्वारा रिफ्लेक्ट करके बने या रिफ्रैक्ट करके बने, है ना, तो वो जो इमेज जो बनता है उसे वहां पर हम लोग इमेज कहते हैं। और वो बनता कैसे है कि वहां से लाइट जो है वो तो या तो रिफ्लेक्ट होकर के लगेगा कि आ रहा है, या वो किसी भी पॉइंट पर जा करके वो मिलेगा, है ना, या जाकर किसी भी पॉइंट पर मिलता है, वैसा प्रतीत होता है, तो वहां पर इमेज बनता है। अब इसका डिफिनीशन देखिए, an image, an image, image क्या है, एक छाया है, है ना, जो दिखाई देता है लेकिन उसको कोई पकड़ नहीं सकता है इमेज को। इज फॉर्म्ड, फॉर्म्ड होगा, an image is formed when the light rays, when the light rays, ध्यान देंगे, जब लाइट रेज जो है, सभी लोग नोट कर रहे हैं, okay very good, coming from, coming from यदि आता हुआ, एंड ऑब्जेक्ट आता है ऑब्जेक्ट से, कोई लाइट हमारा ऑब्जेक्ट से आ रहा है, क्लियर है, और मीट, और वो फिर उसके बाद मीट करता है, और अपीयर टू मीट, और नहीं तो प्रतीत ऐसा कराता है कि अब हम मिल जाएंगे। लाइट जो है वो ऑब्जेक्ट से आए और वो या तो मिलता हो या ऐसा लगाए कि अब हम मिल जाएंगे, है ना। एट अ पॉइंट, किसी भी पॉइंट पर, कहा, एट अ पॉइंट, किसी भी पॉइंट पर वो मिलता हुआ महसूस कराए या वास्तव में मिल जाए। कब, कब मिलेगा, आफ्टर रिफ्लेक्शन, आफ्टर कब, रिफ्लेक्शन फ्रॉम अ मिरर, रिफ्लेक्शन from a mirror, mirror से रिफ्लेक्शन के पश्चात या रिफ्रैक्शन थ्रू अ लेंस या रिफ्रैक्शन के बाद या कोई लेंस से रिफ्रैक्शन के बाद थ्रू अ लेंस। सभी लोग नोट कर लेंगे, ये डिफिनीशन याद करना पड़ता है, दिमाग में रहेगा, समझा हुआ रहेगा तो भुला जाएंगे तो हम अपने वर्ड में लिख देंगे, कोई टेंशन ही नहीं है, लेकिन याद कर लो। चलो हम याद भी करवा देते हैं। तो आपको मैंने क्या कहा कि इमेज फॉर्म्ड होगा, and image is formed when the light rays, जब लाइट रेज जो है कमिंग फ्रॉम, क्या होते हैं, कमिंग फ्रॉम, ये याद ध्यान देंगे, कमिंग फ्रॉम एन ऑब्जेक्ट, किसी ऑब्जेक्ट से आए, है ना, और मीट, और उसके बाद मिल जाता है, या अपीयर्स टू मीट, मिल जाए या ना तो लगे कि हम मिल रहे हैं, है ना, माने भुलावा देगा। कहाँ, एट ए पॉइंट, गार्डन में नहीं, किसी पॉइंट पर, ठीक है। और कब यह मिलेगा ये बताइए, तो आफ्टर रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन के बाद फ्रॉम अ मिरर या refraction through a lens. Clear? तो अब सबको याद रहेगा इमेज का डिफिनीशन, ओके। और इमेज जो होता है वो आपको दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? टू टाइप्स ऑफ इमेजेज हम लोग यहाँ पढ़ेंगे। इमेजेज जो हैं वो टू टाइप्स के हम लोग यहाँ पढ़ेंगे। इमेजेज एक हमारा रहेगा, फर्स्ट एक हमारा इमेज है वो है रियल इमेज, ठीक है, एक वास्तविक इमेजेज पढ़ेंगे, रियल इमेजेज, और दूसरा हम लोग पढ़ेंगे वर्चुअल इमेजेज, काल्पनिक किसे कहते हैं, वर्चुअल इमेजेज। रियल इमेजेज और वर्चुअल इमेजेज दो तरह के इमेजेज होते हैं और ये दोनों तरह के इमेजेज हम लोग पढ़ेंगे। आप अपना मिरर में इमेज देखे हैं, प्लेन मिरर में आज इमेज देख करके आए हैं ना, वह इमेज जो बनता है वो कहाँ बनता है, कहाँ बन रहा है? The image of our face appears to be situated behind the mirror. हमेशा प्रतीत होगा, आप खड़ा हो जाइए आगे तो दिखाई देगा कि ये इमेज पीछे हमारा मिरर के बना हुआ है, है ना, ये हमेशा प्रतीत होता है। यानी कि the image of our face, image of our face, हमारा फेस जो है एक ही चेहरा है ना, तो फेस लिखते हैं। The image of our face appears to, appears to be situated, ये हमारा जो इमेज होगा वो कहाँ सिचुएट करेगा, बैठेगा, situated behind the mirror, mirror के पीछे बनता है, है ना। और जबकि वहीं हम लोग सिनेमा हॉल में जा करके सिनेमा का जो स्क्रीन है, ये स्क्रीन है, और इस स्क्रीन पर जो मूवी चलता है वो मूवी का जो इमेज बनता है वो कहाँ बनता है? क्या इस स्क्रीन के पीछे बनता है? नहीं ना, इन फ्रंट ऑफ स्क्रीन, है ना, हमेशा ऑन अ सिनेमा स्क्रीन, इसे कह सकते हैं कि सिनेमा के स्क्रीन पर बनता है, है ना। यानी आप देख रहे हैं कि इमेज जो बन रहा है वो हमारे को एक बनता है मिरर के पीछे और दूसरा बनता है ऑन द सिनेमा स्क्रीन। यानी हम लोग लिख सकते हैं कि watching a movie, watching a movie, ध्यान देंगे लिखने का तरीका देखिए, watching a movie in the cinema hall, in the टुकड़ों में तोड़ करके लिखते हैं, in the cinema hall English को, watching a movie in the cinema hall we see, we see the images, हम लोग जो इमेजेस देखते हैं, images of actors and actress, hero और हीरोइन, कलाकार, है ना, एक्ट्रेस, एक्ट्रेसेज, है ना, एक्टर्स का प्लुरल क्या होगा, एक्ट्रेस, है ना, कलाकारों, कलाकारियों, है ना, male and female actor. On the, कहां बनता है ये, ऑन द सिनेमा स्क्रीन, ये कहां बनेगा, सिनेमा स्क्रीन पर। यानी ये इमेज जो देख रहे हैं वो कहां बन रहा है, सिनेमा के स्क्रीन पर। जो इमेज स्क्रीन पर बनता है, है ना, जो इमेज सिनेमा के स्क्रीन पर बन रहा है, स्क्रीन पर बन रहा है, उस इमेज को कहते हैं रियल इमेज। घबराइए नहीं, अभी हम लोग इसका बेजाप्ते टॉपिक एक class ही लेंगे, रियल इमेज और किसका, और ये जो इमेज जो बन रहा है, लग रहा है ना, जितना हम आगे खड़ा होते हैं मिरर में उतना ही पीछे हमारा जो मिरर में बनता है इमेज, तो इस इमेज को कहते हैं वर्चुअल इमेज। दो तरह के इमेज हैं, ये हमारा हो गया वर्चुअल। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो होगा वो रियल और वर्चुअल इमेजेज का होगा, और after the break. Thank you.